नमस्कार दोस्तों, 90 शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय dictation स्टार्ट। नोएडा के सुपरटेक मामले में भ्रष्टाचार की जांच के लिए बनाए गए विशेष जांच दल ने काम शुरू कर दिया है। यह जांच दल अब नोएडा विकास प्राधिकरण के उन अधिकारियों से पूछताछ करेगा जो सुपरटेक मामले से जुड़े रहे थे। साथ ही सालों पुरानी संबंधित फाइलें भी खंगाली जाएंगी ताकि पता चल सके कि किस किस स्तर पर प्राधिकरण के अधिकारी भवन निर्माता पर मेहरबान रहे और उन्हें बेजा फायदा पहुंचाते रहे। इस कवायद का कोई फायदा तभी होगा जब जांच दल तत्परता और निष्पक्षता के साथ मामले की तह तक जाएगा और तथ्यों का पता लगाकर दोषियों को कटघरे में लाने के प्रयास करेगा और तभी भविष्य में भवन निर्माताओं की मनमानी पर लगाम लग सकेगी। गौरतलब है कि पिछले हफ्ते सर्वोच्च अदालत ने नोएडा में बनी सुपरटेक की 40-40 मंजिला दो इमारतों को गिराने का निर्देश दिया था। ये दोनों इमारतें जिस तरह से खड़ी कर दी गई थी वह अपनी तरह का कम गंभीर मामला नहीं है। सुपरटेक का मामला बता रहा है कि जमीनों के आवंटन से लेकर भवन निर्माण तक में प्राधिकरण के अधिकारियों और भवन निर्माताओं की साठगांठ कितनी ज़बरदस्त है। इससे यह भी पता चलता है कि अरबों रुपए के भवन निर्माण कारोबार में भवन निर्माता किस तरह से प्राधिकरण के अधिकारियों को पैसे के बल पर अपने कब्जे में करके उनसे अपने मन मुताबिक फैसले करवाते चले जाते हैं। इससे प्राधिकरण को भारी राजस्व हानि तो होती ही है।
निस्संदेह यह अदालत के फैसले से बने दबाव का ही नतीजा है कि जांच को लेकर प्रदेश सरकार को सक्रिय होना पड़ा। सर्वोच्च अदालत ने सुपरटेक की दोनों इमारतों को गिराने के साथ ही प्राधिकरण के उन अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई करने के आदेश भी दिए हैं, जिनके कार्यकाल में सब होता चला गया। इसलिए अब प्रदेश सरकार 2004 से 2017 के बीच नोएडा प्राधिकरण में तैनात उन अधिकारियों की सूची बनवा रही है जो सुपरटेक मामले से जुड़े रहे थे। सुपरटेक का मामला सिर्फ प्राधिकरण की ही नहीं बल्कि राज्य सरकार की कार्य संस्कृति पर भी सवाल खड़े करता है। इससे तो लगता है कि सरकार में ऊपर से नीचे तक कोई यह देखने वाला नहीं है कि कहाँ क्या गलत हो रहा है। सवाल यह है कि क्या प्राधिकरणों में कहीं कोई निगरानी का तंत्र नहीं है, और अगर है तो फिर वर्षों तक इस महकमे का निगरानी तंत्र करता क्या रहा? शीर्ष अधिकारियों को क्या जरा भी भनक नहीं लग पाई कि उनके मातहत किस तरह से नियमों की धज्जियां उड़ाते हुए भवन निर्माताओं के हितों को पूरा कर रहे हैं। ऐसी इमारतें कोई एक दिन में तो खड़ी हो नहीं जाती। जाहिर है प्राधिकरण के अधिकारी मेहरबान बने रहे और भवन निर्माता अपना काम करते गए। स्टॉप। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।